हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत स्वागत है आपका Examgurooji चैनल के daily current affairs के वीडियो में। आज 5 जुलाई 2022 है और आज के वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल से मिल जाएगी। चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। उसके अलावा आप हमारी एप्लीकेशन Examgurooji ऐप से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे थॉट ऑफ द डे की। जो, जो इंसान समय का मोल समझता है, समय उस इंसान को अनमोल बना देता है। यकीन मानिए दोस्तों, दुनिया में अगर सबसे कीमती और सबसे बलवान कोई चीज़ है तो वो है समय। और समय एक ऐसी चीज़ है जो एक बार जाने के बाद वापस नहीं आ सकता। आप दुनिया की सारी संपत्ति भी अगर किसी को दे दो तो वो आपके जीवन के बिताए हुए एक क्षण को भी वापस नहीं ला सकता। तो समय बहुत ही इंपॉर्टेंट वैल्यू रखता है और समय को के मोल को जिसने समझ, समझ लिया और सही समय पर सही काम को कर लिया, वह इंसान जो होता है समय के साथ आगे बढ़ता रहता है और धीरे-धीरे वो लगातार प्रगति करता रहता है। तो आप भी अगर प्रगति अपनी लाइफ में करना चाहते हैं तो समय की वैल्यू को समझिए और अपने समय को बहुत सोच समझ कर खर्च कीजिए। इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्विक रिवीजन कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का। पहला प्रश्न है कि मिस इंडिया 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जीता है सिन्नी सेट्टी ने। दूसरा प्रश्न, QS best student cities ranking 2022 में भारत का कौन सा शहर शामिल नहीं है? तो इसमें भारत का कोलकाता शहर शामिल नहीं है, इसमें मुंबई शामिल है, बेंगलुरु शामिल है, चेन्नई मद्रास शामिल है और दिल्ली शामिल है। बात करेंगे तीसरे प्रश्न की कि राहुल नार्वेकर महाराष्ट्र विधानसभा के नए अध्यक्ष चुने गए हैं, ये किस पार्टी से हैं? तो ये भारतीय जनता पार्टी से हैं। चौथा प्रश्न है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने गूगल के किस भारतीय कंपनी में एक दशमलव दो आठ प्रतिशत के इक्विटी अधिग्रहण को मंजूरी दी है? तो ये भारतीय एयरटेल में आ, के लिए मंजूरी दी है। पांचवा प्रश्न है कि नाटो मैड्रिड शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ संपन्न हुआ है? तो ये मैड्रिड स्पेन में संपन्न हुआ है। छठवां प्रश्न था कि नारी को नमन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है और इसको हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया था। सातवां प्रश्न है कि मशहूर निर्देशक और थिएटर दिग्गज पीटर स्टीफन पॉल का निधन हो गया है, उन्हें भारत सरकार द्वारा कौन सा सम्मान दिया गया था? तो 2021 में भारत सरकार ने उनको पद्मश्री दिया था। ये थे हमारे कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का क्विक रिवीजन। आगे बढ़ेंगे, आज के प्रश्नों की बात करेंगे और आज के current affairs का पहला प्रश्न आए उससे पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा, वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। पहला प्रश्न है कि डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है।
डिटेल देख लीजिए क्या है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 4 जुलाई को गांधीनगर, गांधीनगर कहाँ पर है? तो ये गुजरात की राजधानी है, याद रखिएगा गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, अहमदाबाद नहीं है। तो गांधीनगर स्थित महात्मा मंदिर में डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022 का उद्घाटन किया है। और ये जो डिजिटल सप्ताह, भारत का जो डिजिटल सप्ताह है, इसका जो विषय है नव भारत प्रौद्योगिकी प्रेरणा। इस अवसर प्रधानमंत्री जी ने कुछ डिजिटल पहलों का भी शुभारंभ किया है, जैसे India stay global, my scheme, मेरी पहचान, digital India Bhashini, digital India genesis, chips to startup और कैटलाइजिंग न्यू इंडियाज डेकेड, इन सब की ई बुक्स जैसी अलग-अलग डिजिटल पहलों का भी इनके द्वारा शुभारंभ किया गया है। अब आप मुझे एक बार कमेंट करके बताइए कि आपके जीवन में ये जो डिजिटल भारत हुआ है, इससे क्या-क्या बदलाव आए हैं, क्या-क्या पॉजिटिव चीज़ें आपकी लाइफ में हुई हैं। बात करेंगे दूसरे प्रश्न की कि राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्यों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो इसमें शामिल नहीं राज्य है मध्य प्रदेश, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है इसकी। तो केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल, इन्होंने 4 जुलाई को राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस जारी की है और इसमें अलग-अलग कैटेगरी में अलग-अलग राज्यों को रैंकिंग दी गई है। जैसे शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं जिन्होंने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना और जम्मू कश्मीर। नेतृत्वकर्ता राज्य यानी कि जो अच्छा कर रहे हैं वो हैं उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड के अलावा तमिलनाडु, अंडमान निकोबार आइलैंड और अरुणाचल प्रदेश तथा गोवा। आकांक्षी नेतृत्वकर्ता यानी ऐसे राज्य जिनमें आज आग, आगे अच्छा करने की उम्मीद है वो है छत्तीसगढ़, दिल्ली, मध्य प्रदेश, राजस्थान, चंडीगढ़, पौंडीचेरी और नागालैंड। और उभरते हुए स्टाफ स्टार्टअप परिवेश वाले राज्य हैं आंध्र प्रदेश, बिहार, मिजोरम और लद्दाख। बात करेंगे अब हम तीसरे प्रश्न की कि A L H squadron I N A S 324 को कहाँ आयोजित कार्यक्रम में कमीशन किया गया है, यानी इसको भारतीय वायुसेना में शामिल कर दिया गया है इस स्क्वाड्रन को, और ये किया गया है विशाखापट्टनम में, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो 4 जुलाई 2022 को इंडियन नेवल एयर स्क्वाड्रन 324 को पूर्वी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief vice admiral Vishwajit Dasgupta की उपस्थिति में एक समारोह हुआ और ये समारोह आईएनएस देगा विशाखापट्टनम में आयोजित हुआ। आईएनएस देगा क्या है? तो ये जो सेना का पूर्वी कमान है उसका मुख्यालय है विशाखापट्टनम में आईएनएस देगा। तो वहाँ एक समारोह हुआ और वहाँ पर इन कैडेट्स को शामिल किया गया नौसेना में। ये जो पूर्वी जो समुद्री तट पर ये जो यूनिट है जिसको शामिल किया गया है, ये भारत में ही निर्मित और डिज़ाइन किए गए हल्के helicopter A H A L H M K third, याद रखिएगा इसको हेलीकॉप्टरों का संचालन करने की नौसेना की एक पहली स्क्वाड्रन होगी, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। I N S तीन सौ चौबीस की बात, I N A S तीन सौ चौबीस की बात करें तो इसको क्रेस्टल्स के नाम पर इसका नाम रखा गया है। और केस्ट्रल क्या है, ये एक शिकारी पक्षी है जिसकी जो संवेदी क्षमताएं होती हैं वो बहुत अच्छी होती हैं। जो एयरलिफ्ट, एयरक्राफ्ट और एयर स्क्वाड्रन की इच्छित भूमिका की प्रतीक है इसकी क्षमता। तो ये एक प्रश्न बन सकता है कि इसको किस नाम से शामिल किया गया है या नाम क्या दिया गया है, तो केस्ट्रल्स नाम के शिकारी पक्षी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। बात करेंगे अब हम चौथे प्रश्न की कि किस आईआईटी में आधुन अत्याधुनिक ऑटोनोमस नेविगेशन पर प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र तिहान का उद्घाटन किया गया है और इसका उद्घाटन हैदराबाद में किया गया है, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो जो केंद्रीय विज्ञान प्रौद्योगिकी के राज्य मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने 4 जुलाई को एक इम्पॉर्टेंट केंद्र का उद्घाटन किया। ये केंद्र स्थित है आईआईटी हैदराबाद में और ये काम करता है मानव रहित हवाई वाहन विकसित करने के लिए और अत्याधुनिक ऑटोनोमस नेविगेशन पर प्रौद्योगिक नवाचार केंद्र, जिसका शॉर्ट फॉर्म तिहान बनता है, इसका उद्घाटन किया है। ये जो तिहान है ये क्या काम क्या करेगा, तो मानव रहित वायुयान, ऐसे वायुयान जिनमें मान जिनको चलाने के लिए मानव की आवश्यकता नहीं होती और दूरस्थ नियंत्रित वाहन, यानी ऐसे वाहन जिनको दूर से ही रिमोट कंट्रोल के द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है, उनके लिए स्वायत्त नौवहन प्रणाली। स्वायत्त नौवहन प्रणाली का मतलब होता है ऐसी ऑटोनोमस प्रणाली जो खुद से निर्णय ले सके, जिसको निर्णय लेने के लिए किसी और पर डिपेंड ना, ना रहना पड़े, और अथवा ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम पर आधारित प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र तिहान फाउंडेशन के रूप में इसको जाना जाता है। और काम क्या करता है, तो मानव रहित और स्वायत्त जो वाहन होते हैं उनसे संबंधित जो चुनौतियाँ चुनौतियाँ हैं उन चुनौतियों को समाधान करने का काम ये करेगा। कुल मिलाकर ऑटोनोमस जो वायुयान होते हैं उनको कैसे और विकसित किया जाए, उस तकनीक को कैसे और विकसित किया जाए, इसी के लिए ये सेंटर काम करने वाला है। बात करेंगे पांचवें प्रश्न की कि सेना के रॉकेट सिस्टम पिनाका मार्क वन का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है, तो इसका सफल परीक्षण हुआ है पोखरण राजस्थान में, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो भारतीय सेना का आधुनिक शस्त्र है पिनाका। ये इस प्रकार का एक रॉकेट प्रणाली है पूरी की पूरी, जिसमें एक ट्रक के ऊपर इस प्रकार से रॉकेट लगे रहते हैं और इसका निर्माण जो है, इस प्रणाली का निर्माण आयुध निर्माणी इटारसी के अंदर आयुध निर्माणी जगह है एक आयुध निर्माण करने की, जहाँ पर सेना के लिए क्या बनते हैं, बम बम गोले वगैरह बनते हैं, तो उसने इसको और इसकी क्षमताओं को बढ़ाया है। तो आयुध निर्माणी इटारसी की बात करें तो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में। तो इसने पिनाका की जो मारक क्षमता पहले 38 किलोमीटर हुआ करती थी उसको बढ़ाकर 45 किलोमीटर कर दिया है। इसके अलावा बारूद तैयार करने की जो इसकी अवधि थी उसको 60 दिन हुआ करती थी पहले, उससे घटाकर 35 दिन कर दिया है। इसका सफल परीक्षण Pokhran field firing range Rajasthan में किया गया और आयुध निर्माणी जो हैं वो भारत की सेना में काम आने के लिए मिसाइलें, रॉकेट, बंदूक, टैंक और इसी प्रकार के गोला बारूद का निर्माण करने का काम आयुध निर्माणी के द्वारा किया जाता है। बात करेंगे छठवें प्रश्न की कि एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक 2021 में भारतीय शहरों में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो इसमें जो शीर्ष पर शहर है वो है बेंगलुरु, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक को नाइट फ्रैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है और नाइट फ्रैंक एक संस्था है। इस सूचकांक में चार भारतीय शहरों को शामिल किया गया है, बेंगलुरु, हैदराबाद, दिल्ली और मुंबई, और शीर्ष 20 स्थायी शहरों में इन चारों को स्थान दिया गया है। अब एशिया प्रशांत के शहर हैं तो बेंगलुरु जो है भारतीय शहरों की जो स्थिरता सूचकांक है उसमें सबसे ऊपर है और एशिया प्रशांत में इसका चौदहवां नंबर है। इस रिपोर्ट में एकमात्र यही शहर है जो स्वर्ण मानक श्रेणी में अपनी जगह पा पाया है। इसके अलावा स्वास्थ्य विकास की दृष्टि से दिल्ली भारतीय शहरों में दूसरे स्थान पर है और एशिया प्रशांत क्षेत्र में सत्रहवें स्थान पर है। उसके बाद हैदराबाद है जो एशिया प्रशांत क्षेत्र में अट्ठारहवें स्थान पर है और मुंबई है अंत में जो एशिया प्रशांत क्षेत्र में बीसवें स्थान पर है। बात करेंगे अब हम सातवें प्रश्न की कि बैंक बोर्ड ब्यूरो का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है और इसका नाम बदलकर वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो कर दिया गया है, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो जो सरकार है, सरकार के द्वारा सार्वजनिक क्षेत्रों के जो बैंक होते हैं जिनको हम पीएसबी कहा जाता है, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, और जो वित्तीय कंपनियां होती हैं, वित्तीय संस्थान होते हैं, उनके प्रमुखों के चयन के लिए एक बोर्ड गठित किया गया था, बैंक बोर्ड ब्यूरो। उसको कुछ संशोधनों के साथ अब बदल दिया गया है वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो में। अब जो है सार्वजनिक क्षेत्र की जो साधारण बीमा कंपनियां हैं उनके महाप्रबंधक और निदेशकों के चयन का दायित्व भी इस नवगठित एफएसआईबी इसको ही दिया जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। और जो बीबीबी था, बैंक ब्यूरो, उसकी स्थापना की गई थी 2016 में और इसका काम ये था कि सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक और जो वित्तीय संस्थान होते थे उनके पूर्णकालिक जो निदेशक होते थे यानी डायरेक्टर जो बनाए जाने थे और गैर कार्यकारी चेयरमैन, इन सब की नियुक्ति के बारे में इसको क्या करना था, सिफारिश करना था। हाल ही में क्या किया था, जो दिल्ली का हाई कोर्ट है उसने कहा था कि ये जो बीबीबी है ये बैंकों के प्रमुखों की जो नियुक्ति कर सकता है, लेकिन राज्यों के जो बैंक हैं उनकी नियुक्ति ये नहीं कर सकता। तो उसके बाद फिर ये नया संस्थान बनाया गया है जिसका नाम है वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो। बात करेंगे आठवें प्रश्न की, हाल ही में टेस्ट मैच के एक ओवर में सर्वाधिक स्कोर बनाने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये जो विश्व रिकॉर्ड बनाया है ये जसप्रीत बुमराह ने बनाया है, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए इसकी क्या है। तो भारतीय टेस्ट कप्तान है जसप्रीत बुमराह, इन्होंने इंग्लैंड के स्टुअर्ट ब्रॉड के एक ओवर में 35 रन बना दिए और ये इतिहास बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। इससे पहले ब्रायन लारा ने एक ओवर में सबसे ज़्यादा 28 रन बनाने का रिकॉर्ड इनके नाम था। जसप्रीत बुमराह की बात करें तो इनको 100 एक दिवसीय विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंदबाज भी बन गए हैं। अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो यकीन मानिए आप अपनी पढ़ाई के प्रति, अपनी स्टडी के प्रति बहुत गंभीर हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस वीडियो को यहाँ तक नहीं देखे हैं, बल्कि शुरू में कुछ सेकंड देख के, कुछ मिनट देख के अपना समय ख़राब करके जा चुके हैं। तो आपको उज्जवल भविष्य की मैं अग्रिम बधाई देता हूँ और अगर अभी तक आप देख रहे हैं तो आज को दो देश जाने का मौका मिलेगा, वो भी थ्री डी मैप में, इससे पहले नहीं मिला था। चलिए बात करते हैं हम नवे प्रश्न की कि इलोर्डो कप मुक्केबाजी टूर्नामेंट में किसने स्वर्ण पदक जीता है, और ये जीता है अल्फिया पठान ने और गीतिका ने, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो कजाकिस्तान की राजधानी है नूर सुल्तान और नूर सुल्तान में आयोजित हो रहा है पहली बार मुक्केबाजी टूर्नामेंट जिसका नाम है इलोर्डो कप, और इसमें जो युवा विश्व चैंपियन है अल्फिया पठान भारत की, उनके द्वारा और गीतिका के द्वारा क्या किया गया है, स्वर्ण पदक जीता गया है। इसके अलावा भारत की कलाईवानी श्रीनिवासन और जमुना बोरो ने रजत पदक जीता है। इस प्रकार जो भारतीय दल था उसने पहले संस्करण में दो स्वर्ण पदक जीते, एक तो जीता अल्फिया पठान ने, दूसरा जीता गीतिका ने, दो रजत पदक सहित कुल दस कांस्य पदक सहित टोटल चौदह पदक जीते हैं और ये टूर्नामेंट समाप्त हो गया है। बात करेंगे अब हम कजाकिस्तान की, तो यहाँ की राजधानी क्या है, तो नूर सुल्तान यहाँ की राजधानी है। राष्ट्रपति यहाँ के जो हैं कासिम जोमार्ट तोकायेव हैं और मुद्रा यहाँ की तेंगे है। चलिए मैप में मैं आपको कजाकिस्तान लिए चलता हूँ।
तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये हमारा भारत है और हमारे भारत से अगर आपको कजाकिस्तान जाना है तो आपको ऊपर नॉर्थ में चलना पड़ेगा। नॉर्थ में आप देखेंगे चाइना है, चाइना के बाद ये जो येलो कलर का सबसे बड़ा देश दिखाई दे रहा है इस क्षेत्र में, ये कजाकिस्तान है। कजाकिस्तान की राजधानी क्या है? तो नूर सुल्तान जो है वो कजाकिस्तान की राजधानी है। चूँकि कजाकिस्तान पूर्व सोवियत, पूर्व में सोवियत संघ का हिस्सा हुआ करता था, इसीलिए इसकी सीमा ऊपर रशिया के साथ में लगी हुई है और नीचे उज्बेकिस्तान और किर्गिस्तान के साथ इसकी सीमा, इस तरफ चाइना के साथ में इसकी सीमा लगी है। यहाँ पर दो प्रमुख झीलें हैं या दो प्रमुख सागर हैं, उनको याद रखिएगा। एक है ये कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर इंपॉर्टेंट जगह है, तो ये कैस्पियन सागर भी कजाकिस्तान की सीमा इसके साथ लगती है और इसी में यूराल नदी आकर गिरती है। जो ये जो यूराल नदी है ये यूरोप और एशिया की सीमा बनाती है। यूराल नदी के पूर्व में यानी इस तरफ एशिया है और इसके पश्चिम में जो है वो यूरोप है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे ये एक अरल सागर है, ये एक अरल सागर है, तो ये भी कहाँ पर स्थित है? तो ये भी कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में स्थित है, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दसवां है कि अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में 2000 रन और 100 विकेट पूरे करने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? और ये कारनामा कर दिखाया है बांग्लादेश के साकिब अल हसन ने, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो बांग्लादेश के ऑलराउंडर साकिब अल हसन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में 2000 रन और 100 विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं और ये खिताब इन्होंने 3 जुलाई को प्राप्त किया वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जा रहा था उसमें। बात करें बांग्लादेश की तो यहाँ की राजधानी ढाका है, प्रधानमंत्री शेख हसीना है और मुद्रा यहाँ की टाका है। मैप में मैं आपको अब बांग्लादेश लिए चलता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये हमारा भारत है और हमारे भारत से बांग्लादेश जो है वो तीनों ओर से घिरा हुआ है। ये जो आपको लाइट ग्रीन कलर का जो देश यहाँ पर दिखाई दे रहा है यही बांग्लादेश है जिसकी राजधानी ढाका है और ये तीनों तरफ से भारत से घिरा हुआ है। एक और देश के साथ इसकी सीमा लगती है और ये है म्यांमार। यहाँ पर बाकी तीन तरफ से भारत, एक तरफ से म्यांमार और बंगाल की खाड़ी के बीच में बांग्लादेश स्थित है। यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे ये बांग्लादेश का झंडा है। तो ये था आज का हमारा पूरा करंट अफेयर का वीडियो। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर परियोजना का संचालन कहाँ शुरू हुआ है, तो 100 मेगावाट की ये परियोजना है और इसका संचालन एनटीपीसी ने रामागुंडम तेलंगाना में किया है, यानी कि ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है।
अब आज के सवाल का उत्तर जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि financial action task force FATF के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार ग्रहण किया है, तो कौन ये बने हैं, कमेंट करके बताइएगा। और ये वीडियो कैसा लगा ये बताना मत भूलिएगा। आपके पॉजिटिव कमेंट सुनकर मेरी भी हौसला अफजाई होती है और आप लोगों से एक विशेष निवेदन है कि कृपया इस वीडियो को शेयर करते रहें। आज की बात करेंगे यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।